स्वागत है दोस्तों आपका एक बार फिर से एक नए लेक्चर में। दोस्तों हम लोग पढ़ रहे थे immunity. पीछे के लेक्चर में हमने आपको अच्छे से समझा दिया है immunity हमारे शरीर की वह क्षमता है जो हमें बीमारियों या बीमारी फैलाने वाले जो एजेंट हैं जैसे कि वायरस, बैक्टीरिया, फंजाई या अन्य और कई माइक्रोब्स हैं, इनसे सुरक्षा प्रदान करती है। बाकी आपने देख लिया था मुख्य रूप से immunity दो तरह की होती है, Innate immunity और acquired immunity. Innate immunity वह immunity है जो हमें जन्म से प्राप्त होती है। बाकी Acquired immunity जन्म के बाद जब किसी पैथोजन का हमारे शरीर के ऊपर अटैक होता है या इन्फेक्शन होता है तब हमें प्राप्त होती है। तो Acquired immunity क्या है और इसके खास कैरेक्टर कौन-कौन से हैं या ये किन-किन चीज़ों से मिलकर के बनी होती है, ये सारा डिटेल हम आपको पिछले लेक्चर तक दे दिए थे। बाकी आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे Acquired immunity कितने तरह की होती है, Active immunity क्या है और Passive immunity क्या है, नेचुरल या आर्टिफिशियल immunity क्या है, वैक्सीन क्या है, कैसे बनाया जाता है और वैक्सीन क्यों लगवाया जाता है, वैक्सीन के अंदर ऐसा क्या होता है जो हमारे शरीर के अंदर इंजेक्ट करा देने से हमारे शरीर के अंदर immunity बन करके तैयार हो जाती है। ये सारा डिटेल हम आपको इस वीडियो के अंदर देंगे, तो लास्ट तक बने रहिए, सारी चीज़ें आपको निश्चित रूप से समझ में आ जाएगी। तो आइए सबसे पहले देख लेते हैं Acquired immunity कहते किसे हैं। तो जैसा कि पहले से ही आप जान चुके हैं, ऐसी immunity जो हमें जन्म के बाद तब प्राप्त होती है जब आ, किसी पैथोजन का हमारे शरीर के ऊपर अटैक होता है या इन्फेक्शन होता है तब। अब आइए ये समझते हैं Acquired immunity कितने तरह की होती है। तो देखिए Acquired immunity मुख्य रूप से दो तरह की होती है, जैसा कि इस ग्राफ के माध्यम से आप समझ पा रहे होंगे। पहला है Active immunity और दूसरा है Passive immunity. एक्टिव और पैसिव शब्द से ही आप समझ पा रहे होंगे, एक्टिव का मतलब होता है सक्रिय और पैसिव का मतलब होता है निष्क्रिय। अब यहाँ पर सक्रिय और निष्क्रिय का क्या मतलब है, पहले आप एक्टिव का समझिए। ऐसी immunity जिसका निर्माण हमारे शरीर के अंदर हो, मतलब कि जब हमारे शरीर के ऊपर, हमारे शरीर के अंदर किसी भी पैथोजन का अटैक हो या वैक्सीनेशन हो हमारे शरीर में, तब जो immunity हमारे शरीर के अंदर बने उसे Active immunity कहेंगे। और ऐसी immunity जो आ, किसी दूसरे प्राणी के अंदर बनी हो और आवश्यकता अनुसार हमारे शरीर में इंजेक्ट करा दिया जाए तो इसको Passive immunity कहते हैं। बाकी एक लाइन में आप सिर्फ इतना ही समझ लीजिए कि ऐसी immunity जिसका निर्माण हमारी शरीर के अंदर हो उसको एक्टिव, बाकी दूसरे किसी प्राणी के शरीर के अंदर बनी बनाई immunity अगर हमारी शरीर के अंदर ला करके डाल दिया जाए तो उसको Passive immunity कहेंगे। तो इतना आप समझ गए। अब आइए देखिए इसमें लिखेंगे क्या। तो देखिए आप Active immunity में लिख देंगे, यही बात आपको लिखना भी है। देखिए आप लिखेंगे in this immunity Person own cells produce antibody in response to infection और वैक्सीनेशन, यानी कि इस तरह की immunity में जो पर्सन होता है, इस तरह की कौन सी, मतलब Active immunity में, इस तरह की immunity में पर्सन ओन सेल्स यानी व्यक्ति की खुद की सेल्स प्रोड्यूस एंटीबॉडी, एंटीबॉडी बनाती है। यानी जो इम्यून कोशिकाएं होती हैं, जो इम्यून कोशिकाएं होती हैं वो एंटीबॉडी बनाती हैं। एंटीबॉडी ही जाकर पैथोजन को किल करती है, बाकी कुछ इम्यून कोशिकाएं भी किल करती हैं, लेकिन मैक्सिमम जो है एंटीबॉडी ही जाकर के पैथोजन को किल करती है। आगे फिर आप लिख देंगे इट इज़ स्लो, मतलब जो Active immunity होती है ये स्लो होती है। स्लो का मतलब इसका निर्माण धीरे धीरे हमारे शरीर के अंदर होता है, यानी इसे बनने में एक हफ्ते या फिर कई हफ्ते लग सकते हैं, तो ये स्लो होती है। And take time in formation of antibody, और एंटीबॉडी बनाने में ये समय लग सकती है, ठीक है, यानी कि एंटीबॉडी बनाने में इसमें काफ़ी समय लग जाता है। आगे लिख देंगे it is a long lasting and harmless. ये देखिए यहाँ पर आपने लिखा है कि स्लो, ये काफ़ी धीरे धीरे बनती है, समय लेती है, लेकिन नीचे आप लिखेंगे लॉन्ग लास्टिंग, एक बार अगर बन जाती है तो कई महीनों या कई सालों तक यह immunity पड़ी रहती है। तो बनती तो धीरे धीरे है, लेकिन बहुत समय तक यह पड़ी रहती है। आगे आप लिखे हैं हार्मलेस। हार्मलेस का मतलब क्या है कि ये immunity हमें कोई नुकसान नहीं करती है। तो आपने दो तीन पॉइंट देख लिया। पहला तो ये है कि यह व्यक्ति के अंदर खुद की कोशिकाएं बनाती है, और दूसरी बात यह काफ़ी स्लो होती है, यानी इसका निर्माण हमारे शरीर के अंदर धीरे धीरे होता है, जिसमें एक सप्ताह या कई सप्ताह लग सकते हैं। बाकी इसके अलावा जो है यह लॉन्ग लास्टिंग, यानी एक बार बन जाती है तो फिर बहुत दिनों तक रहती है, यानी कि बहुत दिनों तक अगर कोई जिस पैथोजन के लिए यह immunity धीरे धीरे बनकर तैयार हो गई है, वह पैथोजन कई सालों तक अगर हमारे शरीर के अंदर आता है तो हमें बीमारी नहीं फैला पाएगा। मतलब कि एक बार अगर बन जाती है तो बहुत दिनों तक हमारी सुरक्षा प्रदान करती रहती है। बाकी आपने देख लिया कि ये हार्मलेस होती है, यानी कोई भी नुकसान हमें नहीं पहुंचाती है। बाकी आगे की immunity आप देखेंगे इनसे नुकसान भी हो सकता है, लेकिन Active immunity से हमें कोई नुकसान नहीं होता है। इसका निर्माण हमारे शरीर के अंदर ही होता है, जैसा कि एक्टिव नाम से ही पता चल जा रहा है। तो अब Active immunity भी दो तरह की होती है, नेचुरल और आर्टिफिशियल। अभी आपने देखा कि Acquired immunity दो तरह की होती है, एक्टिव और पैसिव। अब आपने देखा कि Active immunity दो तरह की होती है, नेचुरल और आर्टिफिशियल। तो ऊपर का एकदम अच्छे से क्लियर करते जाइए, नहीं तो एक्टिव, पैसिव, नेचुरल, आर्टिफिशियल इसी में एकदम कुल कंफ्यूज हो जाएंगे, कुछ क्लियर ही नहीं हो पाएगा। तो अभी इन दोनों को एकदम अच्छे से याद कर लीजिए। एक्टिव का मतलब ऐसी immunity जिसका निर्माण हमारे शरीर के अंदर हो, और पैसिव का मतलब जिसका दूसरे किसी प्राणी के शरीर के अंदर जिसका निर्माण हुआ हो, आवश्यकता अनुसार वो हमें दी गई हो, यानी कि बनी बनाई immunity अगर हमें दी जाती है तो पैसिव, और जिसका निर्माण हमारे शरीर के अंदर होता है उसे एक्टिव कहेंगे। इससे आप एकदम क्लियर रहिए। तब देखिए अब इनका अंतर आप समझ पाएंगे। अब नेचुरल और आर्टिफिशियल का मतलब क्या है? ऐसी immunity जो हमारी शरीर के अंदर अपने आप बने, यानी कि कोई इन्फेक्शन हुआ हमें और वो immunity अपने आप बन करके तैयार हो गई, तो इसको आप क्या कहेंगे? नेचुरल। लेकिन अगर उसमें हमारा, उसमें मानव का कोई हाथ हो, यानी मानव के द्वारा अगर ये immunity तैयार किया गया हो, ज़बरदस्ती तैयार किया गया हो, तो उसको क्या कहेंगे? आर्टिफिशियल। नेचुरल का मतलब क्या है? जो खुद से तैयार हो, और जो मानव के द्वारा तैयार की जाए उसको क्या कहेंगे? आर्टिफिशियल। अभी देखिए यहाँ पर क्लियर हो जाएगा। तो नेचुरल immunity में लिख देंगे a person who has recover from attack of smallpox develop natural active immunity, यानी ऐसा कोई व्यक्ति जो रिकवर का मतलब ठीक हो जाए from an attack of smallpox, अगर किसी व्यक्ति के अंदर स्मॉल पॉक्स वायरस का, स्मॉल पॉक्स का मतलब बड़ी माता का नाम या चेचक ऐसा नाम आप सुने होंगे, ये बीमारी है, अगर इसका किसी प्राणी के ऊपर अटैक होता है और खुद से ही वह ठीक हो जाता है, रिकवर हो जाता है, तो उसके अंदर जो immunity डेवलप होती है उसे आप जो है नेचुरल immunity कहेंगे। इसलिए क्योंकि यह immunity पैथोजन के आने पर स्वतः तैयार हो गई है, इसमें अ, कुछ करना नहीं पड़ा, इन्फेक्शन आते ही खुद ही यह immunity तैयार हो गई, इसको तैयार करने की ज़रूरत नहीं पड़ी, इसलिए इसको नेचुरल कहेंगे। लेकिन ऐसा हो, अब आर्टिफिशियल immunity में देखिए क्या है, artificial active immunity is induced by vaccine. जो आर्टिफिशियल immunity होती है वो वैक्सीन के द्वारा तैयार की जाती है, यानी कि वो जो है इन्फेक्शन से नहीं तैयार होती है। अब देखिए जैसे कोई प्राणी का ये शरीर है, ये मैंने एक प्राणी बना दिया। अब देखिए इसके अंदर कैसे नेचुरल और कैसे आर्टिफिशियल बनेगी। जैसे मान लीजिए कोई पैथोजन आया और ये पैथोजन है, ये पैथोजन है, कोई वायरस है या बैक्टीरिया है, ये इसके शरीर के अंदर आया और इसके अंदर immunity बन करके तैयार हो गई। जैसे मान लीजिए चेचक का वायरस है, ये आया इसकी शरीर के अंदर और इसके अंदर immunity बन करके तैयार हो गई। अब जब immunity बन जाएगी तो ये रिकवर हो जाएगा, यानी ठीक हो जाएगा। तो इस तरह की immunity को क्या कहेंगे? नेचुरल। लेकिन ऐसी कोई केस हो जिसमें खुद से यानी स्वतः अगर इन्फेक्शन हो तब नहीं, वैक्सीन के द्वारा अगर इन्फेक्शन कराया जाए, वैक्सीन के द्वारा क्या कराया जाता है? इन्फेक्शन ही कराया जाता है। अगर इसको वैक्सीन लगाया जाए इंजेक्शन के माध्यम से इसको अगर वैक्सीन लगाया जाए, ये देखिए, इसको अगर वैक्सीन लगाया जाए तब अगर immunity बनती है तो इसको क्या कहेंगे, आर्टिफिशियल। यहाँ पर आपने देखा कुछ वैक्सीन वगैरह नहीं लगाना पड़ा, जो आया इसके अंदर वायरस और इसके अंदर immunity बन करके तैयार हो गई, तो क्या हो गया, नेचुरल। लेकिन अगर वैक्सीन लगाकर इन्फेक्शन कराया जाए तो इसको क्या कहेंगे, आर्टिफिशियल। आर्टिफिशियल का मतलब मानव के द्वारा तैयार किया गया है। अब मानव के द्वारा वैक्सीन लगाया गया है, बाकी तैयार तो इसकी शरीर के अंदर ही हुआ है। तो आप इसे समझ पा रहे होंगे, अगर खुद से ही स्वतः इन्फेक्शन हुआ और एंटीबॉडी बन करके तैयार हो गई तो नेचुरल, और अगर वैक्सीन लगाया गया तब immunity बन करके तैयार हुई तो आर्टिफिशियल। अब वैक्सीन क्या है, तो देखिए वैक्सीन किस तरह से इन्फेक्शन करता है। तो देखिए वैक्सीन क्या है, वैक्सीन एंटीजेनिक प्रोटीन है या फिर वीकेंड या ट्रीटेड या किल्ड पैथोजन है। अब इस वैक्सीन के अंदर कोई दवा नहीं होती है, बल्कि जो पैथोजन है, जैसे अभी हमें कोरोना का वैक्सीन लगे तो कोरोना के वैक्सीन के अंदर कोरोना ही है। अब वो कोरोना का या तो प्रोटीन हो सकती है या फिर कोरोना को ही कमज़ोर करके वैक्सीन के अंदर भरा गया है, या फिर उसका उसको ट्रीटेड किया गया है, यानी इसको इस लेवल तक कमज़ोर कर दिया गया है कि वो हमें इन्फेक्शन केवल कर सके, बाकी हमारे ऊपर कोई ज़्यादा प्रभाव ना डाल सके, बस इतना ही प्रभाव डाल सके कि हमारे अंदर की जो immunity है वह जाग जाए, यानी तैयार हो जाए, वो एंटीबॉडी बनाना शुरू कर दे। इसलिए हमको जो वैक्सीन लगाया जाता है उसमें कोरोना ही रहता है। कोरोना का अगर वैक्सीन है तो कोरोना ही रहेगा, रेबीज का वैक्सीन है तो रेबीज रहेगा, अन्य कोई भी वैक्सीन हो जो इस बीमारी के लिए वैक्सीन लगाया जाता है उसी बीमारी का एजेंट उसके अंदर भर करके लगाया जाता है। वो इसलिए ताकि हमारे अंदर की immunity जान जाए कि हमारे शरीर के अंदर क्या आ गया है, पैथोजन आ गया है, और वो तैयार हो जाए। अब आप ये कहेंगे कि अगर वैक्सीन के अंदर कोरोना ही भर के लगाना था तो क्यों लगाया गया, कोरोना खुद ही से आ जाता, खुद ही वैक्सीन हमारे अंदर एंटीबॉडी बन जाती। तो इसलिए हम पहले ही वैक्सीन लगा लेते हैं। क्यों? क्योंकि कोरोना आएगा तो अपने हिसाब से वह एक्टिव रूप में रहेगा, एक्टिव फॉर्म में रहेगा, तो हमारे अंदर immunity तो बनेगी ही, लेकिन हमको भारी नुकसान हो जाएगा जब तक immunity बनेगी। ये अभी आपने देखा कि ये immunity बनने में समय लगती है, तो मान लीजिए बीस दिन लगा या फिर एक महीने दो महीने लग सकता है, तब तक तो हमारे ऊपर कोरोना अटैक कर जाएगा, हमें भारी नुकसान हो जाएगा। इसलिए हम कोरोना को इस रूप में करके, मतलब इस लेवल तक उसको कमज़ोर कर देते हैं कि लगाने के बाद हमारी immunity को पता भी चल जाए कि हमारे अंदर कोरोना आ गया है और हमें कोई नुकसान भी ना पहुंचे। इसीलिए तो वैक्सीन बनाने में काफ़ी समय लग गया कोरोना का वैक्सीन बनाने में, नहीं तो अगर केवल कोरोना ही डालना रहता तो कहीं से भी कोरोना डाला जा सकता था, लेकिन उसको एक लेवल तक ट्रीट किया जाता है इसलिए कि वह हमारी immunity को जगा भी दे, हमारी immunity को तैयार भी कर दे और हमारे ऊपर असर भी ना पड़े। तो आपने देखा कि वैक्सीन में क्या होता है, एंटीजेनिक प्रोटीन होती है। एंटीजेनिक प्रोटीन का मतलब जैसे कोई पैथोजन है, मान लीजिए वायरस ही है, तो वायरस के ऊपर जो प्रोटीन रहते हैं इसको एंटीजेनिक प्रोटीन कहते हैं या एंटीजन कहते हैं। और हमारे शरीर के अंदर जो कोशिकाएँ हैं, एंटीबॉडी है, इन पर जो प्रोटीन होती है इसको एंटीबॉडी कहते हैं। तो एंटीबॉडी ही जो है वो एंटीजन को क्या करती है, किल करती है। एंटीजन को क्या करती है, मारती है। तो आपने देख लिया कि वैक्सीन के अंदर एंटीजेनिक प्रोटीन हो सकती है या फिर वीकेंड पैथोजन हो सकता है, यानी कमज़ोर किया हुआ पैथोजन या फिर ट्रीटेड पैथोजन या किल किया हुआ पैथोजन हो सकता है। लेकिन उसको इस लेवल तक ला करके ट्रीट करना है कि हमारी immunity को पता भी चल जाए कि हमारे अंदर कोरोना आ गया है या कोई भी इन्फेक्शन हो गया है और हमारे ऊपर ज़्यादा प्रभाव भी ना पड़े। जैसे आप देखिए, कोई सोया है और बारिश आने वाली है, अगर उसको जगाना है तो एक लेवल में आप उसके ऊपर ऐसे पानी छिड़क करके जगा देते हैं, तो एक लेवल में पानी छिड़कते हैं। अगर आप उसके ऊपर एक बूंद ले जा करके छिड़क देंगे उसको पता भी नहीं चलेगा, तो वो जाग भी नहीं पाएगा। और अगर आप एक बाल्टी पानी ले जा करके उसके ऊपर फेंक देंगे तो वो भीग जाएगा, झगड़ा हो सकता है। इसलिए उसको आप एक लेवल में पानी छिड़कते हैं दो चार बूंद, ताकि उठ करके बैठ जाए और गुस्सा भी ना हो। तो अगर आप बहुत कम ऐसे अगर एकदम किल कर दिया जाए, कोई हमारी immunity को पता भी ना चला ऐसे रूप में कर दिया जाएगा तो भी वैक्सीन सक्सेस नहीं है। और ऐसा कर दिया जाए कि वैक्सीन से कि हमारे ऊपर काफ़ी प्रभाव पड़ जाए, हम बहुत ज़्यादा बीमार पड़ जाएं, तो भी वैक्सीन सक्सेस नहीं है। उसको एक लेवल तक करना है ताकि जो है हमारे अंदर जो immunity है उसको पता भी चल जाए और हमें नुकसान भी ना हो। तो यहाँ तक आपने समझ लिया। एक बार फिर से देख लीजिए, Active immunity हमारे शरीर के अंदर बनती है, Passive immunity किसी दूसरे प्राणी के शरीर के अंदर बनती है, बनी बनाई immunity हमारे अंदर इंजेक्ट करा दी जाती है। नेचुरल का मतलब जब immunity, Active immunity अपने से खुद से तैयार हो जाए तो उसको नेचुरल कहेंगे। अगर वैक्सीन वगैरह लगा करके ज़बरदस्ती हमारे शरीर के अंदर तैयार कराया जाए तो उसको आर्टिफिशियल कहते हैं। यहाँ तक आप क्लियर हो गए हैं। बाकी आगे देखिए, Passive immunity मैंने अभी बताया कि, कि ये रेडीमेड होती है, किसी दूसरे प्राणी के शरीर के अंदर बनती है और हमें इंजेक्ट करा दिया जाता है आवश्यकता पड़ने पर। तो वही देखिए यहाँ पर लिखे हैं, when readymade antibody are directly injected into person to protect the body against pathogen is called passive immunity. यहाँ से देखिए समझिए, व्हेन रेडीमेड antibody यानी जब बनी बनाई एंटीबॉडी आर डायरेक्टली इंजेक्टेड, मतलब डायरेक्टली इंजेक्ट करा दिया जाए इनटू पर्सन यानी व्यक्ति के शरीर में, टू प्रोटेक्ट यानी सुरक्षा के लिए बॉडी के, अगेंस्ट पैथोजन यानी पैथोजन के विरुद्ध में, इज कॉल्ड Passive immunity यानी बनी बनाई immunity जब हमारी शरीर में पैथोजन से सुरक्षा के लिए लगा दिया जाए तो उसको Passive immunity कहेंगे। इसके भी कुछ गुण हैं, देखिए, इट प्रोवाइड इमीडिएट रिलीफ यानी कि यह जल्दी ही हमें सुरक्षा देती है, जल्दी ही हमारा बचाव करती है, तुरंत एकदम।
It is not long lasting, सुरक्षा तो तुरंत देती है लेकिन लंबे समय तक यह Passive immunity नहीं रहती है। इसका उल्टा आपने देखा था कि लॉन्ग लास्टिंग बहुत समय तक ये रहती है लेकिन ये लंबे समय तक नहीं रहती है। आगे देखिए, इट मे क्रिएट प्रॉब्लम, और यह immunity जो है हमें प्रॉब्लम क्रिएट करा सकती है। यहाँ पर आपने देखा कि ये कोई प्रॉब्लम क्रिएट नहीं कराती है, यानी कि हार्मलेस होती है। बाकी आप देख रहे हैं कि Passive immunity भी दो तरह की होती है, एक नेचुरल और दूसरा आर्टिफिशियल। जैसे कि आपने Active immunity भी देखा था, नेचुरल और आर्टिफिशियल। अब वही बात फिर नेचुरल और आर्टिफिशियल तो वही है, अगर खुद से बने तो नेचुरल, अगर बनाया जाए तो आर्टिफिशियल। बाकी ये बनेगी कहाँ, खुद की शरीर में नहीं बनेगी। पहले ही ये शर्त निर्धारित हो गई है कि Passive immunity है तो किसी दूसरे प्राणी के शरीर के अंदर बनेगी, लेकिन खुद से बनेगी। और ये भी किसी दूसरे प्राणी के शरीर के अंदर बनेगी लेकिन इसको बनाया जाएगा। तो अभी देखिए कैसे है नेचुरल immunity में आप क्या लिखेंगे पैसिव वाले में, it is transfer from mother to foetus और infant. It is transfer मतलब यह ट्रांसफ़र होती है from mother to foetus. Mother मतलब माता से, फीटस का मतलब मदर के पेट के अंदर जो एम्ब्रियो है यानी फीटस है या बच्चा है उसके अंदर ट्रांसफ़र होती है। आगे फिर देखिए, it is transfer to foetus transplacentally. Transplacentally का मतलब प्लेसेंटा के द्वारा ट्रांसफ़र होती है। जैसे आप आईजीजी यानी इम्यूनोग्लोबुलिन जी, यह एक प्रकार की immunity है जो प्लेसेंटा को क्रॉस करके मदर से चाइल्ड में चली जाती है, यानी मदर से एम्ब्रियो के अंदर चली जाती है प्लेसेंटा को क्रॉस करके, आईजीजी immunity. ये याद रखिएगा, कंपटीशन में बार-बार पूछा गया है। इसके बाद एंड थ्रू मिल्क, और दूध के द्वारा भी immunity मदर से चाइल्ड में ट्रांसफ़र होती है। मिल्क, मिल्क का मतलब कौन सा मिल्क, जो नवदुग्ध होता है, यानी जब बच्चा पैदा होता है तो उस दिन या उसके एक दिन बाद तक एक विशेष प्रकार का दूध निकलता है जो काफ़ी गाढ़ा होता है और हल्का पीले कलर का होता है, कोलोस्ट्रम उसको बोलते हैं या नवदुग्ध भी कहते हैं। तो ये दूध तो सभी लोग पिए होंगे, लेकिन तब आप काफ़ी छोटे थे, आपको याद तो रहेगा नहीं कि हमने पिया था। लेकिन आप ये, ये जो दुग्ध नवदुग्ध होता है इसको आप जानवरों में देखे होंगे, आपके घर गाय या भैंस या पड़ोसी में आप देखे होंगे, जिस दिन बच्चा देती है उस दिन एक विशेष प्रकार का दूध निकलता है, यानी काफ़ी गाढ़ा होता है और हल्का पीले कलर का होता है, जिसको फेउस कहते हैं हमारी तरफ गांव की भाषा में, आपके यहाँ भी कुछ नाम देते होंगे। तो वो कोलोस्ट्रम होता है। हमारे यहाँ तो उसको जिस दिन बच्चा देती है गाय या भैंस, उस दिन का और एक आध दिन का और मिला करके उसके बाद का उसको पकाया जाता है और पकाया जाने के बाद वह जम करके सॉलिड हो जाता है, ठोस हो जाता है और फिर हम लोग उसको टुकड़े टुकड़े में काट देते हैं बर्फ़ी की तरह से और फिर खाते हैं या गांव में भी बंटवाया जाता है। दूसरे किसी के घर ऐसा होता है तो हमारे घर भी ला करके सब दे जाते हैं। तो ऐसा आप खाए होंगे कभी ना कभी। तो इसके अंदर भी जो है immunity होती है जिसका नाम क्या है, आई जी ए, यानी इम्यूनोग्लोबुलिन ए। इसे भी आप याद रखिएगा। तो आपने देखा कि ये immunity चाइल्ड को तो चाहिए बच्चे को, लेकिन बनती है माता के शरीर के अंदर। अब चाहे दूध के माध्यम से जाए या फिर प्लेसेंटा के माध्यम से जाए, वो बनी तो मदर के अंदर है, लेकिन जा रही है किसके अंदर, चाइल्ड के अंदर जा रही है, यानी बच्चे के अंदर जा रही है या फिर फीटस या एम्ब्रियो के अंदर जा रही है। तो ये वाली जो immunity है इसको आप नेचुरल कहेंगे, क्योंकि इसमें बनाने में किसी का योगदान नहीं है, बनी तो खुद से है, नेचुरली है, लेकिन पैसिव इसलिए है क्योंकि ये जिसे चाहिए उसकी शरीर के अंदर नहीं बनी है, किसी दूसरे की शरीर के अंदर बनी है, यानी मदर की शरीर के अंदर बनी है, इसलिए इसको क्या कहेंगे, पैसिव। लेकिन खुद से बनी है इसलिए इसको क्या कहेंगे, नेचुरल। अब इसका उल्टा देखिए, आर्टिफिशियल क्या है, when a person receive antibodies in the form of injection. अब देखिए अगर यह immunity इंजेक्शन के द्वारा प्राप्त होती है Passive immunity, तो इसको आप क्या कहेंगे, आर्टिफिशियल। लेकिन ये जो है किसी दूसरे की शरीर के अंदर बनेगी और इंजेक्शन के माध्यम से लिया जाएगा। यहाँ पर आपने देखा इंजेक्शन के माध्यम से नहीं बल्कि प्लेसेंटा के माध्यम से या फिर ओरली मुख के द्वारा, दूध के द्वारा पिया गया बच्चे द्वारा, तब मिल रही थी, लेकिन ये इंजेक्शन के द्वारा मिलेगी। और ये आपने देखा कि इसमें बनाने का किसी का योगदान नहीं था, ये खुद से बनी और इसको बनाया जाएगा। तो इसका उदाहरण क्या है, एंटीवेनम। अब एंटीवेनम क्या है, तो एंटीवेनम देखिए सांप की दवा है। अब सांप की दवा का मतलब सांप को बचाने की या सांप को मारने की नहीं, बल्कि जब हमें सांप काट लेता है तो वेनम यानी कि जहर, उसका जो पॉइजन होता है वो हमारे शरीर में छोड़ देता है, उसको वेनम कहते हैं। यानी जो पॉइजन सांप हमारे शरीर के अंदर छोड़ता है वो वेनम है। अब इसके विरुद्ध में जो हम दवा लेते हैं या जो वैक्सीन लेते हैं वो क्या है, एंटीवेनम है। तो ये एंटीवेनम कैसे बनता है तब आप समझ पाएंगे कि कैसे यह आर्टिफिशियल हुई। एंटीवेनम क्या है, कैसे बनती है, ये समझिए। एंटीवेनम कैसे बनती है, तो देखिए सांप के पॉइजन को निकाल लिया जाता है और निकाल करके सांप के पॉइजन को निकाल लिया जाता है और निकाल करके इसे घोड़े की शरीर में इंजेक्ट करा दिया जाता है। ध्यान से आप इसे समझिएगा। सबसे पहले सांप के पॉइजन को यानी वेनम को निकाल लिया गया और उसको घोड़े के अंदर लगा दिया गया। अब आप कहेंगे कि घोड़े के अंदर ही क्यों लगाया गया, गाय भैंस ऊँट ऐसे कई जानवर हैं, किसी के अंदर लगा दिया गया होता, तो ऐसा नहीं है। इसलिए घोड़े के अंदर लगाया गया कि घोड़ा काफ़ी फुर्तीला जानवर होता है, ताकि उसके ऊपर इस पॉइजन का प्रभाव ज़्यादा ना पड़े। तो जब पहली बार घोड़े में थोड़ा सा लगाया गया तो जो घोड़ा था वो थोड़ा स्लो हो गया, यानी उसके ऊपर थोड़ा सा प्रभाव पड़ा, लेकिन फिर धीरे धीरे रिकवर हो गया, यानी कि फिर जैसे था वैसे तंदुरुस्त हो गया, यानी दौड़ने लगा। फिर अगले दिन फिर थोड़ा अधिक लगाया गया तो फिर थोड़ा सा प्रभाव पड़ा, लेकिन फिर रिकवर हो गया। ऐसे धीरे धीरे ऐसे डोज बढ़ाते गए बढ़ाते गए, डोज अधिक कर दिया गया और बाद में ये भी देखा गया कि घोड़े के ऊपर कोई प्रभाव ही नहीं पड़ा। फिर बाद में क्या हुआ कि उस घोड़े के ब्लड को निकाला गया और ब्लड से सीरम को निकाला गया और उसी सीरम को क्या कहा गया, एंटीवेनम कहा गया। तो इस प्रकार से यह जो है एंटीवेनम बन करके तैयार हो गया। तो आपने देखा कि ये जो एंटीवेनम है ये भी एक प्रकार की immunity है, लेकिन आर्टिफिशियल है। आर्टिफिशियल इसलिए है क्योंकि जो है इसे मानव ने बनाया, यानी कि बनाया गया, इंजेक्ट करा करा करके बनाया गया, और इसे तो आपने नहीं बनाया इसलिए नेचुरल है। बाकी दोनों पैसिव हैं क्योंकि ये भी दूसरे की शरीर के अंदर बनी है और ये भी दूसरे के शरीर के अंदर बनी है। तो आप पूरी तरह से एकदम क्लियर हो गए होंगे कि Active immunity जो खुद की शरीर के अंदर बने और Passive immunity जो किसी दूसरे प्राणी के शरीर के अंदर बने और हमें आवश्यकता अनुसार दिया जाए। बाकी नेचुरल क्या है जो खुद से बने, आर्टिफिशियल क्या है जिसे बनाया जाए। अब बाकी इन कैरेक्टर से देखिए इनका कैरेक्टर मिल रहा है। अब जैसे एंटीवेनम है, ये जो है क्या है, प्रोवाइड इमीडिएट रिलीफ। अगर किसी को स्नेक बाइट कर लिया है, सांप काट लिया है, तो लगाने के बाद तुरंत आराम मिल जाता है। अगर ये अगर ये भी immunity लॉन्ग मतलब धीरे धीरे बनती, स्लो बनती, मान लीजिए immunity बनने में अगर दस दिन पाँच दिन लगता तब तक तो व्यक्ति की मृत्यु हो जाती, क्योंकि सांप काटने के बाद व्यक्ति एक घंटे दो घंटे चार घंटे हद से हद जी सकता है। अगर उसका कोई ट्रीटमेंट न किया जाए तो उसकी पाँच छः घंटे बाद डेथ हो जाएगी। कभी कभी तो डेढ़ दो घंटे में ही डेथ हो जाती है। तो ये फास्ट होना भी ज़रूरी है। तो ये काफ़ी फास्ट होती है, यानी कि इमीडिएट रिलीफ प्रोवाइड कराती है। और इसके बाद जो है इट नॉट लॉन्ग लास्टिंग, ये लंबे समय तक नहीं रहती है। ऐसा नहीं कि एक बार आपको सांप काट लिया और आपने उसका immunity यानी एंटीवेनम ले लिया तो फिर महीनों तक आपको सांप काटता रहे, कोई असर नहीं पड़ेगा, ऐसा नहीं है। एक दिन सांप काटा है, उस दिन आपने एंटीवेनम लिया है तो उसी दिन उसका असर रहेगा। बाकी अगर कल फिर सांप अगर काटा तो फिर जो है आपको एंटीवेनम लेना पड़ेगा। ऐसा नहीं है कि ये कई दिनों तक रहेगी। बाकी आपने देखा कि इट मे क्रिएट प्रॉब्लम, तो ये प्रॉब्लम भी क्रिएट करा सकती है। अगर ऐसा नहीं होता तो हर कोई व्यक्ति जो है अपने घर पे एंटीवेनम रखता और किसी डॉक्टर के पास जाने की ज़रूरत नहीं होती। ज्यों सांप काट लिया बस तुरंत आप लगा देते एंटीवेनम, ठीक हो जाता। लेकिन काफ़ी सोच समझ करके एंटीवेनम लगाना पड़ता है, क्योंकि जो है It may create problem, ये प्रॉब्लम क्रिएट कर सकती है। ये एक प्रकार की एंटीबॉडी है जो प्रॉब्लम क्रिएट कर सकती है। बाकी आप अच्छे से समझ गए होंगे कि Acquired immunity कितने तरह की होती है, नेचुरल क्या है, आर्टिफिशियल क्या है, ये सारा डिटेल आप समझ गए। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, हम आपको बताएंगे लाइन ऑफ डिफेंस यानी सुरक्षा की तीन पंक्तियां वो कौन कौन सी है और कैसे आपको इसे समझना है। इन्हीं सब के साथ हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।